Hello traders, welcome to the new learning video. So दोस्तों, मेरे बहुत सारे दोस्त हैं जो अभी कुछ जॉब या फिर बिजनेस कर रहे हैं, वो मुझे हर टाइम बोलते रहते हैं कि शुभम भाई हमें ट्रेडिंग तो करना है, बट ये टेक्निकल एनालिसिस करके लेवल मार्क्स करने के लिए हमारे पास अभी टाइम नहीं है। सो, ऐसा कोई मेथड बताओ जिससे हम कम टाइम में अच्छे मार्केट में काम करने वाले लेवल्स फाइंड कर सके और उस पर ट्रेड्स ले सके। सो, उन्हें मैं ऑप्शन चेन ही सजेस्ट करता हूँ, जो एक प्रैक्टिकल ट्रेडिंग का मेथड भी है एंड ऑप्शन चेन के लेवल्स मार्केट में अच्छे से काम भी करते हैं। बट ऑप्शन चेन यूज करना भी ईजी नहीं है, उसके लिए भी एक्सपीरियंस लगता है और थोड़ा बहुत टाइम वहां भी लगता है, क्योंकि हमें दोनों साइड्स के मतलब कॉल एंड पुट साइड्स के हमें ओआई कैलकुलेट करना पड़ता है, थोड़े बहुत कैलकुलेशंस करने पड़ते हैं, देन उस ओआई के बेसिस पे हम यहाँ पर सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस प्लॉट कर सकते हैं। और अभी ऑप्शन चेन का भी एडवांस्ड वर्जन आ चुका है, स्ट्रैडल ऑप्शन चेन, जिससे आप with in the seconds market के इंपॉर्टेंट सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के लेवल्स फाइंड कर सकते हो एंड उस पे ट्रस्ट के साथ में ट्रेड कर सकते हो, क्योंकि ये लेवल्स ऑप्शन चेन के बेसिस पे होते हैं, इसी वजह से ऑब्वियसली वो लेवल्स मार्केट में अच्छे काम करेगी ही। सो, कैसे हम इस स्ट्रैडल ऑप्शन चेन का यूज करके सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के लेवल्स फाइंड कर सकते हैं और उसे चार्ट के ऊपर प्लॉट कर सकते हैं, चलिए इस वीडियो में देखते हैं। So without wasting any time let's start the video. हाँ तो दोस्तों, हम यहाँ पर ऑप्शन चेन के चार्ट के ऊपर यहाँ पर हम आ चुके हैं। अभी सिंपल ये सिंपल ऑप्शन चेन है, ये स्ट्रैडल ऑप्शन चेन नहीं है। बट, uh, सबसे पहले समझते हैं कि स्ट्रैडल क्या होता है। अगर मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँ तो स्ट्रैडल सिंपल सिंपल क्या होता है कि एटीएम के सेम स्ट्राइक प्राइस पर, इसका मतलब अभी जो एटीएम चल रहा है आप यहाँ पर देख सकते हो कि 25,300 का लेवल अभी एट द मनी पे चल रहा है। तो ये सेम स्ट्राइक प्राइस का यूज करके जब हम कॉल एंड पुट दोनों साइड में एक ऐसी पोजीशन बनाते हैं, लाइक प्रॉफिट करने के लिए हम यहाँ पर कुछ ये दोनों का कॉम्बिनेशन करके जब हम पोजीशन बनाते हैं या फिर ट्रेड बनाते हैं तो उसे हम स्ट्रैडल बोलते हैं। एंड जब भी हमें मार्केट में सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस फाइंड करना होता है ना ऑप्शन चेन का यूज करके, तो आपको क्या करना पड़ता है, यहाँ पर आपको, अ, कॉल साइड का ओआई दिख रहा होगा, आपको यहाँ पर पुट साइड का ओआई दिख रहा होगा, तो आपको हर एक स्ट्राइक प्राइस पे वो ओआई को कैलकुलेट करना पड़ता है, उन्हें कंप्यूटर करना पड़ता है एंड देन उसके बेसिस पे यहाँ पर सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के लेवल्स प्लॉट किए जाते हैं, जो एक टाइम कंज्यूमिंग मेथड है। अ, ये भी लेवल्स अच्छे से काम करते हैं, बट ये थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर हमें कॉल साइड का भी डेटा देखना है, पुट साइड का भी डेटा देखना है और वो हर एक स्ट्राइक प्राइस के लिए देखना है, इसी वजह से। बट यहाँ पर स्ट्रैडल ऑप्शन चेन में क्या हो जाता है अगर मैं आपको बता दूं, तो यहाँ पर कॉल एंड पुट ये दोनों फैक्टर ही नहीं रहते। यहाँ पर सिंपल हमें क्या दिखता है, कॉल एंड पुट का कंबाइन करके यहाँ पर ओआई डेटा शो किया जाता है, जिससे हम easily support and resistance, uh, within seconds हम यहाँ पर फाइंड कर सकते हैं। तो हम ये स्ट्रैडल ऑप्शन चेन को कहाँ से एक्सेस कर सकते हैं, तो स्ट्रैडल ऑप्शन चेन को एक्सेस करने के लिए हमें यहाँ पर DHAN के ऑप्शन ट्रेडर्स के प्लेटफॉर्म पे आना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे प्लेटफॉर्म से वहां पर पेड ऑप्शन चेन ये प्रोवाइड की जाती है। मतलब अगर आपको स्ट्रैडल ऑप्शन चेन का यूज करना है तो उनके सब्सक्रिप्शंस लेने पड़ते हैं, बट आप यहाँ पर DHAN के थ्रू उनका जो ऑप्शन ट्रेडर करके एक प्लेटफॉर्म है स्पेशली फॉर ऑप्शन ट्रेडर्स, वहां पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यूज करने को मिल जाएगी। तो जैसे हम यहाँ पर DHAN के अकाउंट में हमारे लॉगिन कर लेंगे ऑप्शन ट्रेडर के। इसकी लिंक या फिर वेबसाइट की लिंक मैं यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो जैसे आप यहाँ पर लॉगिन कर लोगे हमें कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। तो हमें डायरेक्टली आ जाना ये एनालिसिस वाले सेक्शन में, एनालाइज वाले सेक्शन में, और यहाँ पर से आपको स्ट्रैडल चेन का ऑप्शन मिल जाएगा। तो अब सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। आपको यहाँ पर निफ्टी, बैंक निफ्टी, फिन निफ्टी और, और कोई स्टॉक्स का या फिर इंडाइसेस का आपको स्ट्रैडल चेन का एनालिसिस चाहिए होगा तो आप यहाँ पर से सर्च कर सकते हो। तो फॉर नाउ हम यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी पे आ जाते हैं एंड निफ्टी फिफ्टी पे आपको यहाँ पर स्ट्रैडल चेन दिख जाएगा। अभी आपको एक बात यहाँ पर से समझ में आ जाएगी कि यहाँ पर कोई भी कॉल एंड पुट के दो साइड्स नहीं है। यहाँ पर आपको डायरेक्टली एक स्ट्राइक प्राइस दिखाता है। लाइक आप यहाँ पर देख सकते हो कि मार्केट अभी यहाँ पर चल रहा है, तो ऑब्वियसली ये स्ट्राइक प्राइस हमारे लिए यहाँ पर एट द मनी होने वाली है। अभी इस स्ट्रैडल चेन का यूज करके हम किस तरीके से सपोर्ट रेजिस्टेंस फाइंड कर सकते हैं, तो वो यहाँ पर दो तरीकों से फाइंड कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है पीसीआर ओआई। अभी पीसीआर ओआई सिंपल आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि ये एटीएम की लाइन है और आपको क्या देखना है कि पीसीआर ओआई देखना है। अगर पीसीआर ओआई ना एक से ज्यादा होगा, अगर पीसीआर ओआई एक से ज्यादा होगा यहाँ पर, तो वो जो लेवल होती है वो यहाँ पर सपोर्ट का काम करती है। जिसे आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये 25,250 का लेवल है, यहाँ पर 1.38 बन रहा है, यहाँ पर 1.97 बन रहा है, यहाँ पर 3.01 बन रहा है। तो ये जो लेवल्स है वो यहाँ पर रेजिस्ट सॉरी सपोर्ट का काम करने वाले होते हैं। एंड जब भी यहाँ पर ये पीसीआर ओआई एक से कम होता है ना, तो वो लेवल्स यहाँ पर एज ए रेजिस्टेंस का काम कर रहे होते हैं। जैसे ये 0.83 है, 0.41 है, 0.30 है, तो ये 25,300, 350, 400 ये आपके लिए एज अ रेजिस्टेंस का काम करने वाले होते हैं। ठीक है, तो ये एक मेथड हो गया। अभी इसकी एक मैं आपको प्रो टिप देना चाहूंगा कि जो लेवल्स का पीसीआर ओआई 1.5 से ज्यादा होगा ना, तो उन्हें आप इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स कंसीडर करना। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो कि 1.38 है, तो इसे मैं इंपॉर्टेंट सपोर्ट कंसीडर नहीं करूंगा। जिन जिन स्ट्राइक प्राइस का पीसीआर ओआई 1.5 से ज्यादा होगा, जैसे 1.97 हो गया, 3 हो गया, तो ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स का काम करेंगे। सिमिलरली यहाँ पर रेजिस्टेंस की अगर बात करूँ तो जिन स्ट्राइक प्राइस का पीसीआर ओआई यहाँ पर से 0.5 से कम होगा ना, वो मेरे लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करेंगे। यानी कि ये 0.83 वाला जो लेवल है ये मेरे लिए इतना इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस नहीं होगा, बट ये 0.41, 0.30 ये लेवल्स मेरे लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करेंगे। तो ये एक मेथड हो गई। और इसी के साथ आप क्या किसको कंबाइन कर सकते हो, आप यहाँ पर कंबाइंड ओआई को भी यहाँ पर थोड़ा सा इसमें ऐड कर सकते हो। ये कंबाइंड ओआई आपको डायरेक्टली यहाँ पर नंबर्स में भी देखने को मिल जा, जाता है। कंबाइंड ओआई का मतलब क्या है कि यहाँ पर 25,250 यहाँ पर दोनों का वैल्यू मतलब कॉल साइड का ओआई एंड पुट साइड के ओआई का एडिशन किया जाता है, तो उसे हम यहाँ पर कंबाइंड ओआई बोलते हैं। तो वही आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो वो जो कंबाइंड ओआई जिस भी स्ट्राइक प्राइस पे ज़्यादा होगा। ये डायरेक्टली आपको यहाँ पर in form of line, in form of graph भी दिख रहा होगा। इस ग्राफ को ऑब्जर्व करके भी आपको इंपॉर्टेंट सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस देखने को फाइंड आप कर सकते हो। ऑब्वियसली ये ऊपर के जो लेवल से वो यहाँ पर सपोर्ट के लेवल से, इस वजह से जिस लेवल पे ज़्यादा कंबाइंड ओआई होगा, जैसे यहाँ पर बन रहा है, वो लेवल यहाँ पर अच्छे सपोर्ट का काम करेगा और वहीं पर आप थोड़ा सा पीसीआर ओआई को भी देख सकते हो, थोड़ा सा ऑब्जर्व कर सकते हो। एंड जहां पर ये दोनों अच्छे से बन रहे वो लेवल आपके लिए इंपॉर्टेंट लेवल बन जाएगा, वो आप चार्ट के ऊपर मार्क कर लेना एंड वहां पर अगर कोई प्राइस एक्शन बनता है तो आप वहां पर ट्रेड कर सकते हो। तो ये एक बहुत ही बेसिक एंड इजी मेथड है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस फाइंड करने के लिए। एंड ये जो लेवल्स होते हैं वो ऑप्शन चेन के बेसिस पे होते हैं, इसी वजह से ऑब्वियसली अच्छे काम करती है, बट ट्रेड करते वक्त आपको थोड़ा बहुत प्राइस एक्शन का यूज यहाँ पर करना होगा, पर आपको इसे डायरेक्टली ट्रेडिंग में यूज नहीं करना है। सबसे पहले इस स्ट्रैडल ऑप्शन चेन को ठीक से जानिए, सीखिए, यहाँ पर आके देखिए और इसे फिर बैक टेस्ट कीजिए, देन यहाँ पर यूज कीजिए। ये स्ट्रैडल ऑप्शन चेन आपको धन के ऑप्शन ट्रेडर के प्लेटफॉर्म पे देखने को मिल जाएगी एंड उसकी लिंक आपको यहाँ पर डाउन साइड में देखने को मिल जाएगी। धन की अकाउंट ओपनिंग की भी दे दूंगा एंड इस प्लेटफॉर्म की भी दे दूंगा, ठीक है। सो आई होप कि इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ तो सीखने को मिला होगा। अगर मिला है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ ट्रेडिंग के साथ शेयर कर दीजिए। एंड आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.